कि नमस्कार दोस्तों मैं कुंदन सिंग स्वगत करता हूँ आपका अपने यूटूब चैनल पाड़ी कुग इंकल्चर में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कि वीडियो लाइक जरूर करें आज मिनकल्ब बनाते हैं दाल मखनी कही तरीके से दाल मखनी बनती है उनमें से एक तरीका मेरा भी है चलोगी स्टार्ट करते हैं यह उड़ा दाल सापूट जो कि आज गंटे पहले बिखा दी दे और दाल हमारी फूल चुकी है अब इसको हमें वासि करना है कम से कम साथ आठ पानी से और इसको रगड़ना हैा हाथ से के राजमा एक केजी करीब वास केजी सी करीब वूरत सापूत है कि हम दोलयेंगे उसे साथ आठ पानी से शिकल हम यहाँ पर पूरे नहीं निकाल लेंगे कर रूक है अब ब keiner ताल को अच्छे से दो लिया है अब इसको चड़ा देंगे हम आजमा एड़ करके बटी वे कैस चालू कर दिया हुआ हुआ है है अब यह कि इसमें आ चुका है उपाल तो इसका यह ज्ञाग है इसको निकाल के फैंक देंगे हटा देंगे अ सारा छाग अठा देंगे मिलाम है मैं अब इसमें झायब करूंगा मैं और यह खड़े मशाली कि फूटली वे इसमें आपके अस्ट प्रपा है जोबड़े उलाची छोड़ुटी एलाची लॉंप कालीमिर्च यह फोटली बना इसमें डाल देंगे और इसमें डालेंगे देगी में डाला है मैंने 200 ग्राम करीब नमक और यह है तेल और डालके अब इसको कर देंगे इसको सील कर दिया है अब इसको हम चड़ा देंगे तंदूर पे लाश्ट में जाते वक यह हमने तंदूर पे डाल चड़ा दिया है इसके उपर रख देंगे हम ढ़कन और उसके उपर रख देंगे एक बरतन में पानी बरके पानी रोखो इसको को यह है दोस्तों जब तक सुबह मॉर्निंग में ड्यूटी आएंगे तब तक डाल हमारी अच्छे से पक चुकी होगी यह अब दिखाता हूँ मैं यह दाल विर्कुल ऐसे पक चुकी है विर्कुल यह मक्षन की तरह जब कि अभी इसमें कोई भी एग्रिडेंट ऐसा नहीं पड़ा है अब इसको वैसे तो यह बुकी हुई है अलका से गोट लेंगे और इसके बाद आती है इसमें तड़का माने की बारी अब डाल परफेक्ट पकी हुई है ज्यादा गोटने के भी इसमें कोई चर रह नहीं है और यह था वाइड बटर दो केजी इससे बनाया मैंने घी यहीं पर प्रिटर करके इसको पका के यह तो प्रिया चैटीन तमाटर प्यूरी डालूंगा मैं दाल में आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं इस हिसाब से आप बना रहे हैं मैं पतिलब भर के बना रहा हूं तो उससाब से मुझे इस सारे टमाटर प्यूरी ओपन कर लिया है अब यह घी को च्छान के डालेंगे यह मैंने यहीं पर वाइड बटर से बनाया अब डालेंगे इसमें अधर लहसन का पेस्ट अधर लहसन के पेस्ट को बून लेंगे बच यही इसमें मसाले जाएंगे अब टमाटर प्यूरी टाल देंगे रोगन छोडने तक टमाटर प्यूरी को पका लेंगे यह हमारा घी छोड़ गिया है अब इसमें डाल देंगे आम डाल जो हमने रात बर पंदूर पर पकाई थी अब इसको हिला लेंगे इसको लगातार हिलाना है छोड़ना नहीं है नहीं को नीचे लग जाएगी और डाल जो ची दल जाएगी इस चिपरती चल दिया है तब कि मेरा पतेलर ओपर गया देखो दाल मखनी है पके तयार हो गया है कि हम रेस्टूरेंट स्टाइल या होटल में ऐसे बनाते हैं उसके बाद इसको तंड़ करने के बाद इस तो उर्तर देंगे अब इसमें बारी आती है फाइनल जो बनता है उसके लिए डालेंगे बटर देगी मिर्च कस्कुरी मेथी इसम और हलका सन्नमग केस्ट के अनुसार जीरा पॉडर गरम मसाला और यह है फ्रेस क्रीम यह हमारी डाल मखनी तयार हो चुकी है थैंक्यू सो मच चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में